Good morning kids, how are you? Kids, I hope you all are well at home. बच्चों, आपने हिंदी में वर्ण क्ष और वर्ण त्र को पढ़ना और लिखना सीख लिया है। तो वर्ण क्ष क्ष से क्षत्रिय क्षत्रिय मतलब जो युद्ध में लड़ने जाता है, और क्ष से यहाँ पे पक्षी, ये वर्ण क्ष से नहीं शुरू हो रहा, लेकिन पक्षी के दूसरे वर्ण में क्या आता है? क्ष, पक्षी। कक्ष कक्ष यानी कमरा, रूम, कक्ष, और क्ष से क्षमा भी होता है, जिसको आप सॉरी बोलते हो। क्ष से क्षत्रिय होता वीर, हाथ में भाला, मन से धीर। क्षत्रिय क्षत्रिय के हाथ में तल, यहाँ तलवार है, लेकिन भाला भाला जो एरो शेप का होता है, वो होता है, और क्षत्रिय हमेशा युद्ध भूमि में लड़ाई करने जाता है। क्ष से क्षत्रिय थोड़ा सा लिखने में मुश्किल है, लेकिन जब आप रोज प्रैक्टिस करोगे तो आपको क्ष से क्षत्रिय लिखना आ जाएगा। पहले आप इसको यहाँ से घुमाओगे, फिर यहाँ से नीचे को लेके आओगे, फिर से घुमा दोगे, यहाँ पे फिर से घुमा दोगे, फिर वन बनाओगे और ऊपर लाइन लगा दोगे। क्ष से क्षत्रिय। आप त्र से वर्ण त्र भी कर चुके हैं। त्र से त्रिशूल, यहाँ भी पत्र पत्र यानी खत यानी चिट्ठी, उसमें भी त्र बाद में आया है। और त्रिभुज त्रिभुज मीन ट्रायंगल। त्र से त्रिशूल रक्षा करे, शत्रु इससे सब डरे। आप भगवान के मंदिर जाते हो, शिवजी भगवान के हाथ में भी होता है त्रिशूल। यहाँ जब आप देवी माँ के मंदिर में जाते हो तो वहां भी होता है त्रिशूल। तो त्रिशूल लिखना तो आसान है, पहले आप इसको इधर को लेके जाओगे, फिर नीचे को लेके जाओगे, वन बनाओगे और उसके ऊपर एक स्लीपिंग लाइन लगा दोगे। त्र से त्रिशूल, आप ये भी कर चुके हो। अब आज आप घर में ज्ञ से ज्ञानी, ज्ञ से ज्ञानी करोगे। ज्ञ से ज्ञानी जो बहुत पढ़ाई करता है, जिसको बहुत ज्यादा ज्ञान होता है। यहाँ पे भी विज्ञान, विज्ञान मतलब साइंस, जो हम एक्सपेरिमेंट्स करते हैं, विज्ञान, इसमें भी बीच में है ज्ञ। विज्ञान। आज्ञा, आज्ञा मीन्स मम्मी पापा की बात मानना या टीचर की बात मानने को आज्ञा बोलते हैं। यहाँ पे भी ज्ञ बाद में है। ज्ञ से ज्ञानी ज्ञान बढ़ाए, खुद सीखे औरों को सिखाए। आज आप पेज नंबर 98 पे ज्ञ ज्ञानी का अभ्यास करोगे। यहाँ पे ग, ग ज्ञानी कैसे लिखना है उसकी फॉर्मेशन दी है, लेकिन आसान तरीका है कि आपको ज से जहाज लिखना आता है, आप ज से जहाज लिखो, उसको ऊपर लेके जाने की बजाय ई इमली बना दो नीचे और वन लगा के ऊपर एक स्लीपिंग लाइन लगा दो, तो आपका ज्ञ से ज्ञानी बन जाएगा।
अगला है हमारा वर्ण श्र से श्रमिक। श्रम श्रम मतलब मेहनत करने, मेहनत करना, श्रम। श्रमिक श्रमिक जो व्यक्ति मेहनत करता है, मजदूरी करता है, श्रमिक। यहाँ पे भी श्र बीच में है, आश्रम, गुरु के आश्रम में जो हम रहते हैं, आश्रम। श्र श्रमिक देखो आता, सबका ये बोझ उठाता। श्रमिक जो भारी काम को करते हैं, लेबर बोलते हैं जिनको। तो आज आप घर में वर्ण, क्ष, त्र, ज्ञ और श्र का मौखिक अभ्यास करोगे और वर्ण ज्ञ का लिखित अभ्यास करोगे। क्ष और त्र का मौखिक और श्र का भी मौखिक अभ्यास करोगे और वर्ण ज्ञ का मौखिक और लिखित अभ्यास करोगे। Bye bye kids, take care.